नमस्कार, मैं डॉक्टर इंदु सहारन सबका स्वागत करती हूँ। आज हम करेंगे मैथिली शरण गुप्त की कविता"सुदामा"। यह बीएससी और बीकॉम के सिलेबस में से है। तो आइए सुदामा कविता की व्याख्या प्रारंभ करते हैं। देखिए, सुदामा नाम से ही हमें याद आता है कि सुदामा जो कृष्ण का मित्र था। ये कविता भी उसी सुदामा के जीवन पर आधारित है। तो आइए इस कविता की व्याख्या प्रारंभ करते हैं। सुदामा की पत्नी जो ये जानती है कि सुदामा और कृष्ण अच्छे मित्र रहे हैं, तो वो जब उसे पता चलता है कि कृष्ण एक राजा का जीवन व्यतीत कर रहे हैं, मथुरा के राजा हैं, उनके पास अन्न और धन की कोई कमी नहीं है, तो वह अपने पति सुदामा से आग्रह करती है कि तुम कृष्ण के पास जाओ और उनसे अपने लिए धन या हमारी आवश्यक वस्तुएं उनसे मांग कर लाओ, ताकि हम भी अपना जीवन आसानी से जी सकें। क्योंकि जो सुदामा का परिवार है वो बहुत ही गरीबी में अपना जीवन जी रहा है। और ये दोनों की आपसी बातचीत है। यहाँ पर सुदामा अपनी पत्नी को समझाते हुए कहते हैं, जब उनकी पत्नी कहती है कि तुम कृष्ण के पास जाओ और धन लेकर आओ ताकि हम अपना जीवन आसानी से जी पाएं, तो सुदामा अपनी पत्नी से कहते हैं, अरे राम कहे, अपनी पत्नी को संबोधित कर रहे हैं, राम कहे कि राम का नाम लो, वन सा यह घर, कि मेरा वन के समान ये जो घर है, छोड़ कहाँ मैं जाऊं, इसे छोड़कर, इसे त्याग कर मैं कहाँ जाऊं। अर्थात जब उनकी पत्नी उन्हें मथुरा जाने के लिए कहती हैं तो सुदामा अपनी पत्नी से कहती है कि अरे तुम राम का नाम लो और इस घर में शांति से रहो, मेरा ये वन के समान जो घर है इसे छोड़कर मैं कहाँ जाऊं। प्रश्न कर रहे हैं उससे। उस आनंद कंद को कैसे तेरी व्यथा सुनाऊं। आनंद कंद यानी खुशियां देने वाले, कि जीवन को सुख प्रदान करने वाले, उस यानी श्री कृष्ण जो जीवन को सुख प्रदान करते हैं, उसको मैं तेरी व्यथा, तेरा दुख या तेरी पीड़ा कैसे जाकर सुनाऊं। जगती में रहकर जगती की बाधा से डरती है, कि तुम संसार में रह रही हो, जगती में रहकर जगती की, संसार में रहकर संसार की बाधा से डर रही हो। प्रश्न कर रहे हैं अपनी पत्नी से कि संसार में रहकर तुम्हें संसार में जो बाधाएं हैं, जीवन में आने वाले जो संकट है, उनका सामना करना चाहिए, तुम उनसे क्यों डर रही हो। अपनी तो अपनी है धरनी असंतोष करती है, कि अपनी तो अपनी है, कि ये जो अपना जीवन है, ये जो अपनी धरनी है, ये तो अपनी है, जो हमारे पास जगह है, जो हमारा जीवन है, जहाँ हम जी रहे हैं, ये तो हमारा अपना है, फिर तुम असंतोष क्यों कर रही हो। अर्थात अपने जीवन से तुम संतुष्ट क्यों नहीं हो, अपने जीवन से तुम असंतोष क्यों व्यक्त कर रही हो।
ये सुदामा अपनी पत्नी से समझाते हैं। आगे वो कहते हैं, यह दुख मेरे सिर माथे हैं, यह अभाव मन भाया कि मेरे जीवन में जो दुख आ गया है इसे मैं अपने सिर माथे पर रखता हूँ, अर्थात स्वीकार करता हूँ। क्यों स्वीकार करता हूँ? क्योंकि ये मेरे भाग्य में लिखा है। यह अभाव और मेरे जीवन में जो अभाव है, सुख साधनों का अभाव है, जीवन जीने के मूलभूत साधनों का जो अभाव है, वो भी मेरे मन को अच्छा लगता है। मन भाया, मेरे मन को भा गया है, मेरे मन को अच्छा लगता है। कृपा प्रभु की ओर मुझे जो ले जाने को आया, कि कृपा प्रभु की ओर, क्योंकि अगर मेरे पास अभाव नहीं होता तो तुम मुझे कृष्ण के पास जाने के लिए कभी भी नहीं कहती। इसीलिए मुझे इस अभाव से भी कोई शिकायत नहीं है, क्योंकि ये अभाव ही है जिससे तुम मुझे कृष्ण के पास जाने के लिए कह रही हो। ये अभाव ही है जो मुझे अपने प्रभु श्री कृष्ण के पास ले जाने के लिए आया है। तो इन विपरीत परिस्थितियों में भी सुदामा अपनी संतुष्टि को अभिव्यक्त कर रहे हैं। विभवशालिनी इस वसुधा पर क्या अभाव है धन का, पाया परंपरागत मैंने दुर्लभ साधन मन का। यहाँ पर सुदामा अपनी पत्नी को कहते हैं कि विभव, विभव यानी वैभवशालिनी, यानी सुख सुविधाओं से भरी हुई जो ये धरा है, जो ये धरती है, इस वसुधा पर क्या अभाव है धन का। इस बहुत वैभवशाली ये जो धरा है, ये जो धरनी है, धरती है, इस पर धन का कोई अभाव नहीं है। पाया मैंने परंपरागत, कि मैंने परंपरा में जो मुझे मिला है, क्या दुर्लभ साधन मन का, यानी धन तो सबके पास है लेकिन मन ऐसा सबके पास नहीं है। ये एक दुर्लभ वस्तु है जो मन में संतोष है, ये सबके पास नहीं होता, लेकिन मैंने परंपरागत रूप से इसे प्राप्त किया है। मैं उस कुल का हूँ विश्रुत है। आगे वो कहते हैं कि मैं उस कुल का हूँ, उस खानदान का हूँ। कुल यानी जहाँ जिस घर में उसने जन्म लिया है, जिस खानदान से वो जुड़ा हुआ है, उस खानदान का हूँ। विश्रुत है, विश्रुत यानी प्रसिद्ध है, सब जानते हैं। त्याग और तप जिसका, कि प्रसिद्ध है जिस खानदान का त्याग और तपस्या ये प्रसिद्ध है। क्योंकि जो सुदामा है ये ब्राह्मण है और ब्राह्मण कुल में जन्मे हैं, तो ब्राह्मण कुल में क्या परंपरा रही है, क्या परंपरागत साधन रहे हैं कि जो ब्राह्मण हुआ करते थे वो केवल अपने पेट भरने के लिए ही अन्न संचित करते थे, उसको लंबे समय तक या धन कमाने के लिए अन्न का संचय या सुख सुविधाओं के साधनों का उनको कोई लोभ लालच नहीं था। उनका का, काम केवल त्याग करना यानी सुख सुविधाओं का त्याग करना और ईश्वर का तप करना था, ताकि वो ज्ञान प्राप्त कर सके, सही मार्ग लोगों को दिखा सके। मुझको न हो किंतु तुझको भी गर्व नहीं क्या इसका।
कि मुझे चाहे हो या ना हो, किंतु क्या तुमको भी इस बात पर गर्व नहीं है कि हम उस परंपरा से जुड़े हुए हैं जिस परंपरा में या जिस कुल में तप और त्याग के लिए जिस कुल की पहचान है या जिस कुल को हम जाना जाता है, अर्थात हम उस ब्राह्मण कुल से हैं जिनके लिए ये प्रसिद्ध है कि वो त्याग और तपस्या पर ही बल देते हैं, लोभ लालच से वो जुड़े हुए नहीं हैं। वो अपनी पत्नी को पूछते हैं कि क्या तुम्हें इस बात पर गर्व नहीं है कि क्या तुम्हें हमारे परंपरा में मिले हुए जो दुर्लभ साधन है, जो हमारे हमें मन मिला है, जो मन ईश्वर को स्मरण करने के लिए मिला है, क्या तुम्हें उस पर गर्व नहीं है? लेता हूँ कुछ से मैं अपने असन वसन की भिक्षा। यहाँ पर सुदामा अपनी पत्नी को कहते हैं कि लेता हूँ कुछ लोगों से मैं अपने असन और वसन, असन यानी जो जीवन यापन के लिए भोजन की भोजन होता है, वसन जो वस्त्र होते हैं, अर्थात मैं अपने जीवन के लिए जो जरूरी जरूरी साधन है वो भिक्षा के रूप में प्राप्त करता हूँ और उसके बदले में देता हूँ कुछ को मैं उनके धर्म कर्म की शिक्षा। और भिक्षा कब लेते हैं? जब वो शिक्षा प्रदान करते हैं। किसकी शिक्षा? धर्म और कर्म की। यहाँ पर कर्म मार्ग को महत्व दे रहे हैं सुदामा, कर्म की प्रधानता को महत्व दे रहे हैं कि हमें कर्म करना चाहिए और उसी के अनुसार जो हमें साधन मिले उन्हीं का भोग करना चाहिए। तो सुदामा कहते हैं कि मेरा कर्म क्या है कि मैं कुछ लोगों को उनके धर्म और कर्म की शिक्षा देता हूँ और उन्हीं से भिक्षा में मैं अपने जीवन यापन के लिए जो आवश्यक साधन है वो प्राप्त करता हूँ, चाहे वो भोजन है या चाहे वो वस्त्र है। क्योंकि है आदान प्रदान यही तो, लेना और देना दोनों को हितकारी, ये हम दोनों के लिए हितकारी है, लाभदायक है। क्या? जो मुझसे शिक्षा प्राप्त कर रहा है उसके लिए भी, और मैं जिसको शिक्षा दे रहा हूँ तो ये मेरे लिए भी, तो अर्थात हम दोनों के लिए लेना और देना हमारे लिए आवश्यक है या लाभकारी है, हित करने वाला है। मैं शिक्षा देता हूँ और बदले में शिक्षा प्राप्त करने वाला मुझे असन और वसन देता है, यानी भोजन और वस्त्र देता है। बटे हुए हैं कर्म हमारे, पड़े न जिसमें भारी, कि हमारे कर्म बटे हुए हैं, जो जिसके अनुसार है, किसी पर बोझ ना बने, हम भारी ना पड़े, इसीलिए हमारे कार्य बटे हुए हैं, जिससे कि समाज में व्यवस्था बनी रहे और सारा कार्य सुचारू रूप से चलता रहे। देता है मिट्टी का घटी मुझको ठंडा पानी। सुदामा अपनी पत्नी को समझाते हुए कहते हैं कि तुम ये लालसा क्यों कर रही हो, धन की इच्छा या सुख साधनों की इच्छा तुम क्यों कर रही हो? ये जो हमारे घर में मिट्टी का घट है, घट यानी घड़ा है, यही मुझको ठंडा पानी देता है, अर्थात इसके पानी को पी कर ही मुझे ठंडक मिलती है, संतुष्टि मिलती है। पर सोने का पात्र चाहती तू दरिद्र की रानी। प्रश्नात्मक शैली है, प्रश्न कर रहे हैं अपनी रानी अपनी पत्नी से।
मैं तो इस घड़े से संतुष्ट हूँ जो मिट्टी का बना हुआ है, इसी का पानी मुझे ठंडक प्रदान करता है। लेकिन तुम दरिद्र, गरीब की रानी यानी पत्नी होते हुए भी सोने के घड़े की कामना करती हो, सोने का पात्र चाहती हो। फिर उससे प्रश्न करते हैं कि सोना पाकर भी क्या सुख से तू सोने पावेगी? कि अगर तुमने सोना प्राप्त कर भी लिया, अर्थात तुम्हारे पास अगर धन भी आ गया, तो क्या तुम सुख से सो पाओगी, चैन से रह पाओगी, अपना जीवन आराम से व्यतीत कर पाओगी? क्योंकि जब हम हमारी जो लालसा है वो धन से जुड़ जाती है, भौतिक वस्तुओं से जुड़ जाती है, तो हमारे मन में लोभ, लालच और चिंता बढ़ जाती है। इसीलिए मन की जो आत्मिक शांति है वो समाप्त हो जाती है। सुदामा उसे समझाते हैं कि ब्राह्मणों को ये शोभा नहीं देता। ब्राह्मणों का मुख्य उद्देश्य क्या है? मन को वश में रखना, मन को शांत रखना और समाज को ज्ञान की शिक्षा देना। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि सोना अगर धन तुमने पा भी लिया तो क्या तुम्हें शांति मिल पाएगी, तुम चैन से सो पाओगी? बढ़ती हुई लालसा तुझको कहाँ न ले जावेगी। कि तुम्हारे मन में बढ़ती हुई जो इच्छाएं हैं, अगर एक बार तुमने धन पा लिया तो उस धन को पाने की तुम्हारी इच्छाएं और भी बढ़ती जाएगी और तुम नहीं जानती कि वो तुम्हें किस रास्ते पर ले जाएंगी। अर्थात तुम्हारी धन के प्रति लोभ लालच जब मन में बढ़ जाएगा तो ना जाने तुम्हारा जीवन कैसे परिवर्तित हो जाएगा और तुम किस रास्ते पर चल पड़ोगी। काम क्रोध मद मोह समय पर लोभ सदैव सभी को, कर्मों के अनुसार किंतु है देता देव सभी को। यहाँ पर वो क्या कहते हैं कि जीवन में सबको ही काम, क्रोध, मद, मोह, यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में ऐसा समय आता है जब उसका मन कैसे काम भाव से ग्रस्त हो जाता है, क्रोधित हो जाता है, मद मद यानी उसके जो नशा छा जाता है, मदहोशी छा जाती है, अहंकार आ जाता है, किसी वस्तु से मोह कर लेता है। समय पर लोभ, लोभ यानी लालच सदैव सभी को, कि ये तो वो स्वाभाविक भाव हैं जो सबके हृदय में विराजमान रहते हैं, सबके मन में ये भाव हमेशा से ही विराजमान रहते हैं या विद्यमान रहते हैं। कर्मों के अनुसार किंतु, लेकिन जो जैसे जिसके कर्म है उसके मन में वैसा ही भाव उजागर रहता है, वैसा ही भाव स्थापित हो जाता है। और इसीलिए कर्मों के अनुसार ही जो देव है, ईश्वर है, वो सभी को देता है। क्या देता है? जीवन में सुख और सुविधाएं। जैसा कर्म होगा वैसा ही उसको सुख सुविधाएं मिलेगी, तो देवता भी उसको वैसा ही जीवन देते हैं। क्योंकि अगर एक ब्राह्मण अगर काम, क्रोध, मद, मोह, माया में अगर फंस जाएगा, लोभी हो जाएगा, इन सब चीज़ों में विचलित हो जाएगा, तो उसका जो ज्ञान है वो समाप्त हो जाएगा। और अगर ज्ञान समाप्त हो गया तो वो शिक्षा कैसे दे पाएगा, समाज को सही दिशा कैसे दे पाएगा।
इसीलिए क्योंकि ब्राह्मण का काम है, ब्राह्मण का कर्म क्या है? शिक्षा देना। इसीलिए उसके पास साधन चाहे कम है, लेकिन उसके पास ज्ञान का भंडार है। और सुदामा अपनी पत्नी से कहते हैं कि जो देव हैं, जो ईश्वर है, वो सबको सोच समझ के ही फल प्रदान करते हैं या जीवन की दिशा प्रदान करते हैं या जीवन में जो सुख सुविधाएं हैं वो ईश्वर की कृपा से उसे मिल जाती हैं जो उसके लिए आवश्यक या ज़रूरी होती हैं। तो हमने देखा कि इस कविता में सुदामा कर्म के महत्व को बताते हैं, यानी मैथिली शरण गुप्त ने कविता के माध्यम से कर्म की प्रतिष्ठा की है, कर्म के महत्व को समझाने का प्रयास किया है। इसके साथ साथ जो शब्दावली है, खड़ी बोली हिंदी की शब्दावली है, इसमें अगर देखें तो यमक, अनुप्रास, अलंकार आ रहा है, लोकोक्ति का सहज सुंदर प्रयोग किया गया है और अंत में जो छंद है वो तुकांत है। तो इस तरह से एक ये सुंदर कविता है, सुदामा के जीवन पर आधारित कविता है। यहाँ पर सुदामा अपनी पत्नी को समझाते हैं कि हमें कम साधनों में ही संतोष करना चाहिए और अपना जीवन यापन करना चाहिए। उम्मीद करती हूँ आप ये कविता बहुत अच्छे से समझ पाए हो। बहुत बहुत धन्यवाद।